बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Mastercoaching Center से। और आज की जो वीडियो है वो है class 9th mathematics के guess paper की, के <clears throat> maths के अंदर क्या-क्या चीज़ें और कौन-कौन सी एक्सरसाइज को आपने करना चाहिए और किस तरीके से करना चाहिए, क्या है guess paper, इसकी कंप्लीट रिव्यू आज आपको मैं इसी वीडियो में दूंगा। Guess paper का मतलब वो है जो एक्सपेक्टेड है बोर्ड के अंदर आने में, board paper, expected for board paper. वो क्वेश्चन जिस पैटर्न से हमें बोर्ड ने दिया है, किस चैप्टर से क्या-क्या मटेरियल आ सकता है, उससे रिलेटेड एक पैटर्न दे दिया कि ये चीज़ें एग्जाम में आ सकती है। तो सबसे पहले सेक्शन बी की बात करते हैं। सेक्शन बी में हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 है। सबसे पहले अगर क्वेश्चन नंबर 1 की बात करूं तो वो हमेशा चैप्टर नंबर 1 से आता है, चैप्टर नंबर 1 की एक्सरसाइज 1.6 से। तो या तो वो सवाल Z1 Z2 से आ सकता है, इस तरह से Z1 Z2 देगा आपको, Z1 plus Z2 बोलेगा प्रॉपर्टी प्रूफ करने के लिए कि Z1 plus Z2 करो then conjugate, और अगर Z1 conjugate किया जाए, Z2 conjugate add किया जाए, मल्टीप्लिकेशन, इस तरह डिवीजन, इनमें से कोई भी सवाल इंपॉर्टेंट है आ सकता है। और अगर एक्सिस के लिए बात करें तो क्वेश्चन नंबर फाइव, अ, वन है इसी एक्सरसाइज का 1.6 का, वो भी इंपॉर्टेंट है लेकिन वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन 2 की बात करें, मोस्टली चैप्टर नंबर 2 से ये सवाल आता है, क्वेश्चन नंबर 2, और एक्सरसाइज नंबर 2.6 का सवाल आपको नज़र आएगा लॉगरिथम का। आपको प्रॉपर स्टेप के साथ इसका लॉग निकालना आना चाहिए। एग्जाम में वैल्यू डिफरेंट हो सकती है, वैल्यू में बी डिफरेंट, बट सवाल का पैटर्न एक ही है, इसलिए अगर दो सवाल भी आप इस एक्सरसाइज से कर लेते हो कोई भी, तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है। फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की। तो क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो चैप्टर नंबर 3 से आता है। चैप्टर नंबर 3 में एक्सरसाइज 3.2 से मोस्टली सवाल आता है या एक्सरसाइज 3.4 से सवाल आता है, सही। तो अगर 3.2 से सवाल आएगा तो इस तरह सवाल हो सकता है, क्यूब या कोई फॉर्मूले का आ सकता है या अपॉन वाला आ सकता है, सही, इनमें से चांस है। और अगर एक्सरसाइज 3.4 का आया तो ये वाला सवाल है जिसमें x गिवन होता है और x square plus one upon x square या कोई भी वैल्यू पूछ लेता है, तो ज़्यादातर यहाँ पर पूछता है प्लस से, तो इसको आप प्लस से कर लो, ज़्यादा अच्छा है। फिर उसके बाद आपके पास है चैप्टर नंबर 4। एग्जाम में चैप्टर नंबर 4 का जो सवाल आता है वो 4.8 का आपको सेक्शन बी में नज़र आता है। Find the factor by factorization, इसके फैक्टर फाइंड करने के सवाल आता है एक्सरसाइज 4.8 का। कोई एक सवाल लाजमी इस एक्सरसाइज से आता है, इसलिए आप इस चैप्टर में से 4.8 को अच्छे से करोगे, आपका एक क्वेश्चन यहाँ सेक्शन बी का कवर होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर 5 चैप्टर नंबर 5 से।
चैप्टर नंबर 5 में आपके पास सेक्शन बी का सवाल है और एक्सरसाइज 5.3 से सवाल। एग्जाम में जो सवाल आता है कौन सी एक्सरसाइज से आता है, 5.3। मोस्टली सवाल ऐड या सब्ट्रैक्ट आता है या वैल्यू फाइंड में से कोई एक है कि इन दोनों में से एक आपको नज़र आएगा एक्सरसाइज 5.3 का सवाल बोर्ड के पेपर में भी। फिर चैप्टर 6 की बात करें तो चैप्टर नंबर 6 में आपके पास एक्सरसाइज है, 6.1 है, 6.2 है, 6.3 है। इनमें से किसी भी एक एक्सरसाइज में से एक सवाल आने का चांस है, तो ज़्यादातर चांस है कि एक्सरसाइज 6.2 या 6.1 में से अंडर रूट वाला सवाल है। 6.3 के सवाल नहीं आते। और इसी तरह के जो मॉडल एब्सोल्यूट वैल्यू के सवाल है और अंडर रूट वाले, इन्हीं की प्रैक्टिस आपने बाकी भी करनी है, तो आपका ये वाला चैप्टर कंप्लीट होगा और इस चैप्टर में से ये दो सवाल आते हैं। क्वेश्चन 7 की बात करें तो आपको क्वाड्रेटिक फार्मूला की बात की है तो क्वाड्रेटिक फार्मूला आपने इस पर लगाना है। फिर क्वेश्चन नंबर 8, अच्छा क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये चैप्टर नंबर एक्सरसाइज 8.2 से आता है, चैप्टर 8 से सवाल, सही। फिर आपके पास चैप्टर 13 है। चैप्टर 13 में कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रायंगल से रिलेटेड सवाल है, तो ट्रायंगल के जितने भी कंस्ट्रक्शन उन्हीं में से आने का चांस है, तो इस तरह का एक प्रैक्टिस सवाल दिया है। अगर आपसे एक सवाल अच्छे से सॉल्व हो गया तो ऑलमोस्ट सारे सवाल सेम है। अच्छी प्रैक्टिस के लिए आप इनको कर सकते हो। Question number 9, question number 10, question number 11, question number 9 और 10, ये दो सवाल तो मोस्टली चांस है कि थ्योरम से आएंगे, तो जो इंपॉर्टेंट थ्योरम है सेक्शन बी के लिए वो सारे यहाँ लिख दिए हैं, तो इन थ्योरम्स को आप अच्छे से करो। तो ये तीन सवाल में से कोई भी एक सवाल थ्योरम नंबर 11 चैप्टर का होगा, फिर 12 चैप्टर का थ्योरम या 14 चैप्टर का थ्योरम इसके साथ चांस है कि आ जाएगा, सही। अब बात करते हैं सेक्शन सी की। सेक्शन सी में आपके पास जो क्वेश्चंस हैं वो आपके पास चार क्वेश्चंस, पांच क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से सबसे पहला एक आपका फैक्टराइजेशन का पार्ट आता है। ये फैक्टराइजेशन है, ये फैक्टराइजेशन एक्सरसाइज 4.1 टिल 4.5 में से सवाल आते हैं। एग्जाम में आपके पास 6 पार्ट्स आते हैं और आपको अटेम्प्ट करने होते हैं इसमें से 4, सही। अटेम्प्ट 4 करोगे 6 पार्ट में से, सही, एनी 4 का चांस होता है। तो जो इंपॉर्टेंट सवाल मेरे हिसाब से थे मैंने आपको यहाँ पे लिख दिए हैं। ये 20 सवाल हैं, इनकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे तो 10 मार्क्स का आपका ये पार्ट इंशाल्लाह कवर हो जाएगा। फिर बात करते हैं आगे क्वेश्चन की। आप लोगों को जैसे पता है, जिन्होंने अच्छे से पढ़ा है इनको 5 ईयर पता है, 5 ईयर में क्या चीज़ें आती है। तो ग्राफ का सवाल एक्सरसाइज 7.3 का लास्ट सवाल है और लाजमी आता है इसमें से सवाल। टाइम मैनेजमेंट अच्छी रखनी है कि सवाल में टाइम ज़्यादा ना लगे। तो ग्राफ के 3 सवाल दिए हैं, अगर आपसे ये 3 सवाल अच्छे से सॉल्व हो गए 15-15 20-20 मिनट में, इसका मतलब आपकी ग्राफ की तैयारी है। और अगर सॉल्व नहीं हुए फिर आपको ग्राफ की तैयारी अच्छी करनी है। तो चैप्टर 7 से आपने सिर्फ यही सवाल करना है।
फिर क्वेश्चन 13 चैप्टर नंबर 9 के थ्योरम में से चांस है, 9.1 आ सकता है, 9.4 आ सकता है या 9.2 भी है, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन दो में से चांस है। फिर हम बात करते हैं चैप्टर नंबर 14 15 में से थ्योरम का चांस है, या चैप्टर नंबर 14 के साथ सवाल चांस है कि चैप्टर 16 का आएगा। तो चैप्टर नंबर 16 का क्वेश्चन आपको यहाँ पर नज़र आएगा थ्योरम के साथ और में, या सिंगल नज़र आ सकता है। फिर एक और जो क्वेश्चन होगा उसमें थ्योरम होगा, चांस है कि 15 चैप्टर का थ्योरम आपको नज़र आएगा। तो लॉन्ग के जो थ्योरम इंपॉर्टेंट है वो भी मैंने लिख दी है और शॉर्ट के भी। <clears throat> थ्योरम मुश्किल लगते हैं तो आप देखो क्वेश्चन नंबर 11 फैक्टराइजेशन अच्छी कर लो, ग्राफ अच्छा कर लो और चैप्टर नंबर 16 को अच्छा सा कर लो, तो आपका ये सेक्शन सी निकल जाएगा थ्योरम के बगैर भी। या एक 9 चैप्टर के थ्योरम कर लो और ये दो सवाल अच्छे से कर लो तो सेक्शन सी 30 में से 30 आ जाएंगे। guess paper को आप कंप्लीट करते हो तो सेक्शन बी एंड सी आपका अच्छे से हो जाता है। रिमेनिंग 5 ईयर के अगर एम सी क्यूज़ आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हो, समझ लेते हो, तो आपका पेपर 75 आउट ऑफ 75 का अच्छा हो जाएगा। तो ये पूरी डिस्क्रिप्शन थी पूरे guess paper की, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। इसके हिसाब से प्रिपेयर करने पर आपके इंशाल्लाह 75 में से 75 ज़रूर आएंगे अगर आप अच्छे से इनकी प्रिपरेशन करो। सिर्फ ऐसा नहीं है कि एक दफ़ा समझो, समझ के अच्छे से प्रैक्टिस करो। कोशिश करो कि इस एक्सरसाइज में से कोई भी रैंडम सवाल, जैसे मैंने अगर बताया 1.6 का सवाल है तो रैंडम कोई भी एक सवाल और लो और उसको अच्छे से कर लो। अगर वो सही हुआ इसका मतलब आपके चैप्टर की तैयारी, एक्सरसाइज की तैयारी सही है, और अगर वो सही नहीं हुआ इसका मतलब उस एक्सरसाइज पर आपको फोकस की ज़रूरत है। तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, चैनल को शेयर करें दूसरों के साथ और वीडियो को भी शेयर करें दूसरों के साथ। अल्लाह हाफिज़।